नमश्कार विराट 24 नियूस की तरफ से आप सब को 9 वर्ज की हार्दिक शुब कामना है इंदौर के हाईजी कालूनी में रहनी वाली एक इंजीनियर युपती ने तुकोगंच इलाके की 9 मंजिला बिल्डिंग से कूट कर जान दे दी इंजीनियर युपती दो दिनों से अपनी सहीलिक यहां रहने आई थी जहां अल सुबा उसने यह कतम उठा लिया पुलिस के मताबिक उसने एक सुसाइट नोट भी छोड़ा है जो इंगलिश में लिखा है इसमें उसने तनाव और गनवीर बिमारी से पीडित होना बताया है तो कोगन साना S.I.R.R. पटेल ने बताये कि सत्गुरु गोपुल रसिडंसी बिल्डिंग से प्रत्मा पुत्री प्रत्वी चौक से ने कूट कर अपनी जान देगी दो दिनों से अपनी दोस्त सौम्या गंगराडे के फ्लैट पर आकर रुकी थी प्रत्मा ने देर राट प्लैट से कूट कर आत्महत्य करी यहां अल सुबाग गार्ड गणेश प्रजापती को खून से लगपत लास पड़ी भी प्रत्मा अधरबाद की एक ऑनलाइन कंपनी में इंजिनियर के पर पर काम कर रही थी उसके पईवार में मा अनीता चौक से डॉक्टर है वही एक भाई है सौम्या गंगडारी ने पुलिस को पूस्ताष्य बताये कि दो दिनों से राट में प्रत्मा उनके घर आ रही थी वह कुछ दिन से घर से ही कंपनी का काम कर रही थी प्रत्मा के साथ वह दूसरी सहेलियों को भे बुला रही थी राट में वह काम के दौरान बैट कर बाते करते थे राट दो बजे तक सभी आपस में बाते कर रहे थे इस दौराँ प्रत्मा अपने लेपटॉप पर काम भी कर रही थी करीब तीन बजे के लगभग सभी सो गए थे लेकिन प्रत्मा इसके बाद भी काम करती रही जांच अधिकारी के मताबिक प्रत्मा के लेपटॉप के यहां से दो पन्नो का सुसाइट नोट मिला है जिसमें उसने गनभीर बिमारी से परिशान होने की बात कही है वह यह बात अपने परिवार को नहीं बता पा रही थी प्रत्मा को सरीर में काफी दर्द होता था पुलिस के मताबिक सूचना के बाद प्रत्मा की परिवार के लोग अस्पताल आए मामले में जाच भी जारी है पिता पर्थम में चोक से उमर तेविस साल निवासी एच आई जी कालो ने दोर की रात में गोकुलदास अस्पताल के पास मल्टी में लड़कियों के साथ लड़कियों के साथ बेटे थे और साल का अनन्द ले रहे थे और वो क्या कोई बीमारी से तंग थी इसलिए उसने आत्मात्य कर ली और उसमें कोई खारण नहीं है बीमारी से तंग होकर के उसमें सोसाइड नोट मिला है उसमें लिखा गया है कि मैं बीमारी से बहुत दिनों से तंग हूँ और आप पिता जी को न बताना अच्छा नहीं है, इस कारण बोले आत्मात्या कर लिए और कोई खारण नहीं, और न कोई सक्सुभा है, यह बिल्डिंग से छलांग लगा लिए थे, इतनों उपर सी दिलिए थे, साथ में मंजल सी को थे, यह एचाइजी कालोनी की और कमपनी म में थे, उस में नोकरी करती थे, घर से ही आनलाइन करती थे, परिवार सब है, माता पिता, बेहन भाही सब है, उच नहीं बोले, बीमार बहुत जादा थी, और बीमारी से बिल्कुल गायल बिल्कुल, अब इतनी जानकारी नहीं, उनके साथ दो तिन लड़कियां थी, बता उपनेरिक सगारार पठे